Hello friends, welcome to my channel Zaika Delhi 6। तो गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं kheeri Boti. जैसा कि kheeri बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते होंगे, जो नॉनवेज के शौकीन हैं और खाने वाले हैं, लाइक कलेजी, गुर्दे, kheeri, इस टाइप की जो खाने वाले हैं चीज़ें, वो लोग समझते होंगे kheeri क्या होती है। तो आज हम kheeri Boti बनाने जा रहे हैं। तो देखिए इसका अंदर जो मसाला डलता है वो मैं आपको ये दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, और ये स्पाइसेस हैं, दो चम्मच धनिया लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच लाल मिर्च, और ये साबुत गरम मसाला लिया है जिसमें ये आप देख सकते हैं दालचीनी है, काली मिर्चें हैं और दो बड़ी इलायचियाँ हैं, तीन चार हरी इलायचियाँ हैं, चार पांच लौंगे हैं, एक स्टार है और जावित्री है खुशबू के लिए, और ज़ीरा काली मिर्चें। तो एक बार मैं फिर से दिखा देती हूँ। आप देखिए ये मैंने टमाटर इस तरह से काट लिए हैं और ये kheeri है, आप देख सकते हैं kheeri इस टाइप की होती है। हरा धनिया लिया है गार्निश के लिए, एक इंच का अदरक लिया है, चार पांच हरी मिर्चें ली हैं, उनको भी सबको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और अब चलिए स्टार्ट करते हैं। एक पैन ले लिया है मैंने, उसको गर्म करने के बाद अब हम इसमें आधा किलो, क्योंकि kheeri है तो हम इसमें एक चम्मच, बड़ा चम्मच जो होता है चलाने वाला सालन, तो वो बड़ा चम्मच हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। और वेट करेंगे हम इसका गर्म होने का। जब ये गर्म हो जाता है और इसमें मस्टर्ड की पूरी स्मेल निकल जाती है, उसके बाद हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो देखिए तेल गर्म हो चुका है और अब हम इसमें सबसे पहले प्याज डाल रहे हैं। प्याज को हम लाइट ब्राउन करेंगे। अब ये मैंने सारी प्याज डाल दी है और प्याज को डालने के बाद हम इस तरह से चलाते रहेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसे चलाते रहेंगे, एक जगह डालकर छोड़ना नहीं है प्याज को। अगर आपने प्याज डालकर छोड़ दी है तो वो साइडों से डार्क ब्राउन हो जाएगी और बीच में से लाइट ब्राउन रहेगी, क्योंकि हमें प्याज को एक ही कलर में करना है तो हम इसे हिलाते रहेंगे इस तरह से। गाइस एक चीज़ यहाँ पे याद रखने वाली है कि अगर आप लाइट ब्राउन प्याज करते हैं तो आपका जो डिश बनेगी उसका कलर लाइट रेडनेस में आएगा, और अगर आप डार्क ब्राउन कर लेते हैं प्याज को तो आपका रेडिश आएगा।
तो नॉनवेज का जो कलर होता है डिश का, लाल लाल ज़्यादा देखने में अच्छा लगता है तो हम इसे थोड़ा सा डार्क ब्राउन करेंगे ताकि हमारी डिश का कलर बहुत अच्छे से इन्हेंस हो जाए। प्याज डार्क ब्राउन होने में कम से कम पाँच मिनट लेगी तो हमें पाँच मिनट तक इसी तरह से प्याज को चलाते रहना। kheeri का कलर वाइट होता है और अगर हम उसमें डार्क ब्राउन प्याज नहीं करते हैं तो उसका कलर वाइट वाइट सा ही होगा, इसलिए तो देखिए ये अब डार्क ब्राउन होने लगी है प्याज। और डार्क ब्राउन होने के बाद अब इसमें मैं सारी जो चीज़ें काटी हुई थी, टमाटर, हरी मिर्चें, अदरक, ये सारी चीज़ें डालकर मैं भूनूँगी अभी मैं। अच्छे से तेल में कसूँगी तब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो पाँच मिनट में इसे भूनूँगी और इसे भी इसी तरह से चलाती रहिए। गाइस, टमाटर आप ध्यान रखिए, अगर आपको देसी टमाटर मिल जाते हैं तो वो लीजिए, क्योंकि देसी टमाटर का जो टेस्ट होता है खट्टा खट्टा, तो वो कोई भी आप डिश बनाएं उसका जो जायका होता है उसको बहुत अच्छे से इन्हेंस कर देता है और ज़्यादा लजीज बनती है, मज़ेदार बनती है। तो ये देखिए अब सॉफ्ट होने वाले हैं और ये जो सारे स्पाइसेस मैंने लिए थे, सारे मसाले, वो मैं इसमें डाल दूँगी और इसको भी एक मिनट तक मैं घुमा घुमा कर कसूँगी तेल में, ताकि इनके अच्छी सी फ्रेगरेंस निकल के आए गरम मसाले की, और जो हल्दी का होता है फ्रेगरेंस वो निकल जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसको भूनते रहेंगे इसी तरीके से। तो देखिए, कोई भी आप डिशेस बनाते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली जो बात होती है वो आप मसाला भूनते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हम हमें मसाला किस लिमिट तक भूनना है। अगर आप बहुत ज़्यादा भून देते हैं तो उसका जायका ख़त्म हो जाता है, जल जाता है, फिर उसके बाद वो जायका नहीं आता जो आप चाहते हैं खाने में। तो देखिए, ये जो पानी मैंने डाला था वो अब ये टमाटर को बिल्कुल गला देगा, प्याज भी गल जाएगी, जो ब्राउन हुई हुई प्याज थी वो भी बिल्कुल गल जाएगी। ये भी हम अप्रॉक्सीमेट दो मिनट तक फ्राई करेंगे इसको।
तो अभी जो गाइस मेरे चैनल पर नए लोग जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की डिफरेंट डिफरेंट टाइप की डिशेस बनाती रहती हूँ, नॉन वेज में भी और वेज में भी। अगर आप खाने पीने के शौकीन हैं तो जुड़े रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड्स सर्कल में शेयर करिए और जो लोग खाने के शौकीन हैं उन लोगों को शेयर करिए। तो भाई ये मसाला भून चुका है और अब हमने इसके अंदर ये kheeri Boti डाल दी है। तो khiri के अंदर हड्डियाँ नहीं होती, वो सिर्फ वाइट कलर का मीट होता है और उसकी मीडियम साइज़ की दो से तीन इंच के पीसेस करवाइए, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं और बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं, मीडियम साइज़ के पीस करिए। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए कसेंगे। और जब आप बिना पानी के इसे कसते हैं तो आप देखेंगे ये एक बॉल की तरह बनती जाएंगी बोटियाँ, इसकी फूल जाती हैं तलने पर। तो ये देखिए मोटी मोटी होना शुरू हो गई। और इसे हम इसी तरह से चलाते रहेंगे बीच बीच में, क्योंकि पानी तो हमने अभी इसमें डाला नहीं है। इसके अंदर से हल्का फुल्का सा पानी निकलेगा और उसी पानी में ये मसाले के अंदर अच्छे से हम मिक्सअप करेंगे ताकि इसके अंदर मसाला बैठ जाए। यही मकसद होता है इसको मसाले के अंदर कम से कम पाँच मिनट तक इसी तरह से फ्राई करने का, ताकि इसके अंदर तक मसाले का टेस्ट चला जाए। ये देखिए किस तरह से बॉल की तरह बनना शुरू हो गई हैं, ये गोल गोल हो जाती हैं। या अगर आप इस तरह से बनाते हैं, जो मेरी रेसिपी है, मेरा तरीका है, आप यकीन करिए इस तरह से अगर बनाएंगे तो बहुत ही लजीज और बहुत ही मज़ेदार ये डिश बनने वाली है। तो ये देखिए किस तरह से बॉल की तरह हो गई है। अब हमने इसमें एक गिलास पानी डाला है, मैं अभी और डालूंगी क्योंकि एक गिलास पानी में ये गलेगी नहीं, कुकर में नहीं बना रही हूँ मैं, इसीलिए ये ज़्यादा टाइम लेगी। तो ये मैंने दो गिलास इसमें पानी डाला है। तो आप अंदाज़ा इस तरह से कर सकते हैं इसकी जो बोटियाँ हैं वो पानी के अंदर पूरी डिप हो जाएं। तो आप देख सकते हैं मैंने इतना पानी डाला है, वो सारी बोटियाँ पानी के अंदर डिप हैं। और इसके लीड को बंद कर दीजिए, कवर्ड कर दीजिए अच्छे से। पहले आप हाई फ्लेम रखिए, उसके बाद जब इसमें स्टीम बन जाए तो लो फ्लेम कर दीजिए। गाइस मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डालना भूल गई थी, तो अभी मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। ये हम स्टार्टिंग में डाल सकते हैं क्योंकि मैं भूल गई थी, सॉरी उसके लिए।
हम बाद में भी डाल सकते हैं पानी डालने के बाद, क्योंकि अभी हमें इसकी कसाई और करनी होगी। जब पानी सूख जाएगा तो वो अच्छे से पक जाएगा, तो आप इस टाइम पे भी डाल सकते हैं। लेकिन जो सही तरीका है वो आप जब मसाला भूनते हैं उसके अंदर डालिए लहसुन अदरक का पेस्ट। तो मैंने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड किया है इसके अंदर। और ये पंद्रह मिनट के बाद मैंने ये देखिए खोल कर देखा है तो इसकी कंडीशन इस तरह से है, ये अभी नहीं गला है। और जब गलेगा ये तो इसका पानी कम हो जाएगा, तो समझ लीजिए कि ये गलने की कगार पर पहुंच चुका है। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेती है khiri गलने में। तो ये देखिए अभी खड़ी खड़ी है। अच्छा, एक ट्रिक मैं बताती हूँ कि आप नॉन वेज अगर बनाते हैं इस तरह से, अगर पानी में देखेंगे उसकी बोटियाँ, उसके जो पीसीज हैं, अगर वो हिल रहे हैं तो समझिए वो अभी गला नहीं है। अगर वो हिलना बंद कर देते हैं तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि गोश्त गल चुका है। ये एक ट्रिक है, याद रखिए, ज़िंदगी में बहुत काम आएगी आपके। तो देखिए ये बंद हो गई है हिलना। अब बोटी को अगर आप देखेंगे तो ये हिलना बंद हो चुकी हैं और मसाला बिल्कुल भुनने की कगार पे आ रहा है, पानी पूरा सूख चुका है। अच्छे से चलाइए क्योंकि मैं एक चम एक हाथ में मेरे कैमरा है और दूसरे हाथ से मैं चला रही हूँ, तो ज़रा सा चलाने में मुझे प्रॉब्लम हो रही है। रंगत देखिए कितनी अच्छी आई है। जैसे जैसे आप कसाई करेंगे इसमें, और अगर आपको लगता है यहाँ पर भी पंद्रह मिनट के बाद खोलने के बाद आपको लगता है कि ये अभी कच्ची है तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं आप। फिर से लीड लगाकर पाँच मिनट या इससे सात मिनट तक रख सकते हैं, ताकि वो जो उसमें कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाए और अच्छे से वो गल जाए। तो ये देखिए मैं अच्छे से भुनाई कर रही हूँ इसकी, ये देखिए। और जब तक ये तेल नहीं छोड़ देता, मसाले से तेल अलग नहीं हो जाता, तब तक समझिए कि ये भुना नहीं है। तो मसाले ने देखिए तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। पैन में हमें अलग से तेल नज़र आना स्टार्ट हो गया है, तो it means ये अच्छे से भून चुका है। और अब इसके अंदर आप ग्रेवी डाल सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, आपको कितनी ग्रेवी डालनी है और कितना लूज़ रखना है। कुछ लोग इसे भुना हुआ खाना पसंद करते हैं, कुछ लोग थोड़ा सा ग्रेवी के साथ पसंद करते हैं। तो मैं थोड़ा सा ग्रेवी के साथ ही बनाऊंगी। तो ये मैंने एक गिलास के करीब पानी डाला है और अभी मैं कम से कम दस मिनट और पकाऊंगी। पाँच से दस मिनट पका लीजिए ताकि पानी जो हमने डाला है उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए।
थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए ताकि हरे धनिया की भी फ्रेगरेंस इसके अंदर रच बस जाए। और आधा हरा धनिया आप अलग रखिए गार्निश करने के लिए। तो देखिए इतनी ग्रेवी एनफ है रोटी के साथ खाने के लिए, तो मैं इतनी ही ग्रेवी रखूँगी। अभी इसके ऊपर तार नहीं आया है, जिसे रोगन भी कहते हैं हम लोग दिल्ली वाले, तो हमें अभी थोड़ी देर तक इसे छोड़ना होगा ऐसे ही। तो इसके ऊपर फिर रोगन आ जाएगा, जो तार नज़र आता है तभी मज़ा आता है देखने में, अदरवाइज़ ये इस तरह से देखने में इतना अच्छा नहीं लग रहा है। तो अभी देखिए दो मिनट के लिए मैंने एक बार फिर से कवर करके ओपन करा है इसकी लीड को। तो दो चार बार मैं हिलाऊंगी। तो अब अगर मैं गैस चूल्हा बंद कर देती हूँ तो इसके ऊपर तार आ जाएगा। ये देखिए आना शुरू हो गया और इसका कलर और चेंज हो जाएगा, एकदम रेडिश निकल कर आएगा। तो ये देख रहे हैं, दिख रहा है ना, तार आना स्टार्ट हो गया है। तो अब मैं इसे डिश में निकाल लूँगी और थोड़ी देर बाद आप चाहें तो गैस चूल्हा बंद करिए और बंद कर दीजिए इसी तरह से इसकी लीड को, और खाने से थोड़ी देर पहले आप इसे डिश में निकाल सकते हैं। तो उस टाइम तक इसके ऊपर पूरी तार की लेयर आ चुकी होगी। बहरहाल मैं अभी निकाल रही हूँ आप लोगों को क्योंकि दिखाना है, तो इसलिए मैंने ये देखिए निकाला। और आप देख सकते हैं बनने के बाद कितनी टेस्टी kheeri बनी है ये, भुनी भुनी और तार के साथ। और इसका जो मसाला आप देखेंगे बिल्कुल दानेदार है। अच्छा मसाला वही माना जाता है जो देखने में एकदम दानेदार हो और वो उतना ही खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार होता है। तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा। हरे धनिए से फिर इसको ऊपर से गार्निश कर दीजिए, इसकी खूबसूरती को चार चांद लग जाएंगे। तो चलिए अपना यहीं पे मैं ख़त्म करती हूँ, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में नई डिश के साथ। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। बहुत बहुत ख्याल रखें आप सब लोग अपना। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर करना मत भूलिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए क्या आपने घर पर ये डिश ट्राई करी है और अगर ट्राई करी है तो कैसी बनी। तो देखिए भाई मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है और भूख बहुत तेज़ लगने लगी है। मैं तो जल्दी से चलती चल रही हूँ खाना खाने के लिए।